नमस्कार दोस्तों, good morning, welcome to the channel banking Bandhu. लेकर आए हैं एक और बड़ा ही अच्छा टॉपिक आपके लिए। दोस्तों, जैसा आपको पता होगा, जब भी कभी कोई भी लोन बैंक में खराब होता है यानी एनपीए हो जाता है, तो उसकी जो बैंक के पास प्रॉपर्टी होती है, बैंक उसको बेच के अपना लोन रिकवर करता है। बैंक प्रॉपर्टी कैसे भेजता है? बैंक क्या करता है, ऑक्शन अनाउंस करता है। ऑक्शन यानी नीलामी, नीलामी में उन प्रॉपर्टीज को बेचा जाता है। तो Bank Of Baroda ने अपनी ऑक्शन अनाउंस कर दिया है, Mega E Auction. जो नागपुर की प्रॉपर्टीज हैं वो 8 अक्टूबर को बिकेंगी, 2 बजे से 6 बजे तक आप अपनी बोलियां लगा सकते हैं। नागपुर की प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम अपने चैनल पर ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस रोज लेकर आते हैं जो आपको फाइनेंशियल डिसीजन लेने में मदद करेंगी, आर्थिक फायदा देंगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो को दोस्तों ध्यान से देखने, देखने के साथ साथ इसे समझें और सुनें। हमने काफी सारी ऐसी बातें हैं जो आपको बोलकर समझाई हैं। शुरू करते हैं वीडियो, लेकर चलते हैं आपको Bank Of Baroda की ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये देखिए दोस्तों, स्क्रीन पर आपके सामने है Bank Of Baroda की ऑफिशियल वेबसाइट। इस वेबसाइट पे आपको स्क्रॉल करके सबसे नीचे जाना है। सबसे नीचे जब आप जाएंगे तो वहां पे आपको E Auction का ऑप्शन दिखेगा। सबसे नीचे जब आएंगे, यहां देखिए, यहां रिसोर्सेज में सेकंड ऑप्शन देखिए, E Auction. आपने जाना है E Auction पे। जब आप E Auction पे जाएंगे तो वहां आपको E Auction का नोटिस मिलेगा, जो formal notice Bank of Baroda ने निकाला है। ये देखिए E auction notice. No more पे जाएंगे। नो मोर पे जब आप जाएंगे तो वहां पे आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, जहां पे सारी प्रॉपर्टीज जो भी Bank Of Baroda auction में डालने वाला है उनकी लिस्ट है। उस लिस्ट में प्रॉपर्टी कहाँ की है, रेजिडेंशियल है, कमर्शियल है, किसके नाम पे प्रॉपर्टी है, क्या उसका एरिया है, कितने की प्रॉपर्टी है, सब कुछ इस पीडीएफ में मेंशन्ड है। ये देखिए दूसरे नंबर पे e auction of properties start हुआ है, ये 24 सितंबर से और 27 अक्टूबर तक चलेगा। नागपुर की जो प्रॉपर्टी है वो 8 अक्टूबर को ऑक्शन होगी। इस पे हम क्लिक करेंगे, आपको डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने ये देखिए पीडीएफ खुल गया है। पीडीएफ में दोस्तों देखिए आपके सामने यहां हमने नागपुर की प्रॉपर्टीज निकाल दी हैं। आप पीडीएफ में सर्च कर सकते हैं नागपुर की। ये देखिए सारी प्रॉपर्टीज आपके सामने हैं, कमर्शियल हैं, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टीज हैं, फ्लैट है, घर है, शॉप्स हैं। आप ये सब खरीद सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं ऑक्शन में। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इसका फायदा उठा सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।